फिल्म निर्देशक विवेक अग्निहोत्री के निर्देशन में बनी फिल्म द कश्मीर फाइल्स कश्मीरी पंडितों के जीवन पर आधारित है, जहां एक और भाजपा इस फिल्म का प्रचार प्रसार जोर शोर से कर रही है, तो वहीं प्रदेश में इस फिल्म को टैक्स फ्री भी किया गया है। भाजपा के द्वारा इस फिल्म के माध्यम से उस सच को उजागर होना बता रहे हैं जो कांग्रेस ने इतने सालों तक छुपा रखा था। वही कांग्रेस का आरोप है, जब कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार हुआ तब देश में कांग्रेस की नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी के समर्थक वाली वीपी शर्मा, वीपी सिंह की सरकार थी। साथ ही उस समय राज्यपाल भी भाजपा के समर्थन में से जगमोहन थे। वहीं अब बीजेपी के लोग खुद लोगों को टिकट देकर अपने शासनकाल का काला सच बता रहे हैं। कांग्रेस के प्रदेश सचिव राकेश सिंह यादव का आरोप है, एक साजिश के तहत कश्मीरी पंडितों को निशाना बनाया गया था, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू कश्मीरी पंडित थे और लाल कृष्ण आडवाणी उन्हें पसंद नहीं करते थे। इसके साथ ही उन्होंने 2002 में हुए गुजरात दंगे को लेकर भी कहा, जब यह दंगे हुए थे तब भी उस प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज 32 साल बाद कश्मीर पंडितों पर बनी फिल्म द कश्मीर फाइल्स को यह बोलकर दिखा रही है कि यह जो घटनाक्रम हुआ था उस समय कांग्रेस की सरकार थी। पहली बात तो उस समय कांग्रेस की सरकार नहीं थी, वीपी सिंह प्रधानमंत्री थे और जो भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से वो सरकार बनी थी, वो जगमोहन राज्यपाल थे। राज्यपाल उन्हें भारतीय जनता पार्टी के निर्देश अनुसार बनाया गया था। उस समय पंडितों पर वज्रपात किया गया और सोची समझी रणनीति में किया गया, क्योंकि आडवाणी जी भी नेहरू जी से उतनी नफरत करते हैं जितनी मोदी जी करते हैं। तो इस वजह से वो कश्मीरी पंडित, क्योंकि नेहरू जी थे, इसलिए कश्मीरी पंडितों को शिकार बनाया गया एक साजिश के तहत वोट की राजनीति के लिए, और 90 के दशक में उनको वहां से कश्मीर से निकाल फेंका गया। इसके लिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है। इसके बाद 32 साल के बाद 2002 में जब गुजरात के दंगे हुए, वो भारतीय जनता पार्टी भूल जाती है। वो किसके योगदान से हुए, वो किसके नेतृत्व में हुए, इन सब बातों को आज युवा पीढ़ी जो 2000 के बाद जिन्होंने जन्म लिया वो नहीं जानती है। युवा पीढ़ी को सब बताने के लिए जो तीनों मूवी हैं, द कश्मीर फाइल्स, इस घटनाक्रम की जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी है।